मैंने एक बार आपको ये चीज़ बोली थी, तब कुछ लोगों को मुझ पर बिलीव नहीं था, लेकिन आज हो चुका होगा। Our ARUDEEP perform in Doha Qatar at 8 November 2024 to Diwali Bollywood night celebrated for Gujarati Samaj Qatar. Okay okay, ये मैंने आपको एक चीज़ एक टाइम पे मुझे मैंने बोला था यार मुझे एक बिलीव आता है कि अरुणिता भी वहाँ पे होगी। उस टाइम पे रूमर्स थे कि हो सकती है। इंडियन आइडल विनर करके उन्होंने लिखा है पवनदीप अरुणिता का शो होगा। Okay Indian Bollywood night Gujarati Samaj की बात करें तो भाई 8 नवंबर फ्राइडे 7 पीएम को ये होने वाला है। एंड हमें तो भाई उनको कॉन्ग्रेचुलेशंस करना चाहिए क्योंकि ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है, उनके लाइफ का सबसे बड़ा अचीवमेंट बोल सकते हो। क्योंकि देखो जब आप बाहर कोई परफॉर्मेंस करते हो ना भाई, वो बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है। और मुझे बहुत अच्छा लगा कि इनको ये कतर दोहा, जी हाँ ये कंफर्म न्यूज़ है। मुझे पहले एक दो तीन लोगों ने भेजा था, मैंने क्रॉस चेक किया क्योंकि भाई मुझे हमेशा ऑफिशियल न्यूज़ पसंद है। मतलब ये नहीं कि भाई कोई भी हवा में झूठ मूठ की न्यूज़ दो। तो भाई this is an official news कि उनका परफॉर्मेंस होने वाला है और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि भाई ये हंगामा मचा देंगे वहाँ पे। एनीवेज मैं और कोई अपडेट्स अगर आ रही है क्या मैं वो ढूँढने की कोशिश कर रहा था? नहीं, बट हाँ, और चौदह तारीख को पवनदीप का स्पेशल जो CONCERT होने वाला है वो भी आपको तो याद ही होगा, मैंने वो अपडेट ऑलरेडी दी है। पवनदीप अरुणिता वाला CONCERT का अपडेट नहीं था मेरे पास और जो आज आ चुका है तो मुझे लगा मैं आपके साथ शेयर करूं। भाई अपने अरुदीप तो भाई वहाँ पे बहुत छा जाएंगे यार, और वो CONCERT बहुत बड़ा है यार इनके, मतलब देखो भारत के कॉन्सर्ट्स अलग है और ये ओवरसीज कॉन्सर्ट्स की बात ही कुछ और होती है। नहीं मतलब ये महंगे होते हैं भाई, ये बहुत तगड़ा आप देख लेना। और इसका जो इन लोगों ने जिस तरीके से सजाया होगा ना पूरा स्टेज वगैरह, पूरा जो माहौल होगा ना वो अलग लेवल का होगा। हाँ, I will try my best कि फुल लाइव हम यहाँ पे ट्रैक करें उस CONCERT को, हर एक सॉन्ग का रिएक्शन देने की कोशिश करेंगे, देखते हैं, डेफिनेटली करेंगे भाई। ARUDEEP they are hard working यार, वो वही काफ़ी है उनको सपोर्ट करने का रीज़न है। जय हिंद दोस्तों, वीडियो को शेयर मार दो यार, ये बहुत बड़ा न्यूज़ है।